सामने आए नए जोखिम। थोड़ा सा डीप डाइव करता हूँ। <laughs> प्रोड्यूसर साहब ने क्या लिख दिया है, आता हूं उस पर, लेकिन वो एकदम से पढ़ते से स्ट्राइक करा, इस पे देखना चाहिए। खैर, गुरुवार की सुबह इस वीक का पेनल्टीमेट सेशन और आज है एक इंपॉर्टेंट कारोबारी सत्र, क्योंकि आज है निफ्टी 50 की वीकली एक्सपायरी। इस बीच जो हमारा उठापटक का गणित था ना, वो कल थोड़ा सा गड़बड़ा गया। अब तक तो चल रहा था ऐसे ही, एक दिन लाल, एक दिन हरा, एक दिन लाल। कल बैक टू बैक दूसरा स्ट्रेट सेशन था। वॉलेटिलिटी तो वैसे ही थी उठापटक इंट्राडे में, पर back to back second straight session था जब भारतीय बाजार मजबूती के साथ खड़े हुए नजर आए। इनफैक्ट शुरुआत वैलेंटाइंस के एकदम डार्क रेड कलर से हुई, पर मां सरस्वती का आशीर्वाद हम सब पे था, बंद हुए बढ़िया हरे निशान के साथ। तो वो सारे सुबह सुबह के जो नेगेटिव क्यूज थे, दिक्कतें थी, उसे झटकार कर किनारे रख दिया भारतीय बाजार में। कल का सेशन आपकी स्क्रीन पर है। वो खराब, वो ग्लोबल संकेत खराब क्या थे? यूएस का इन्फ्लेशन प्रिंट और यूएस की इक्विटीज की पिटाई। तो हमने भी गैप डाउन के साथ शुरुआत करी, पर इंडिसीज दिन के दौरान हल्के हल्के रिकवर करते चले गए ब्यूटीफुली। हमने शुरुआत करी इक्कीस पांच सौ तीस के आसपास के जोन्स, वो शुरुआती लोज थे भारतीय बाजारों के। इक्कीस पांच सौ तीस प्रीवियस डे के लोज के आसपास खड़े हो गए थे आके हम, और इक्कीस पांच सौ का जो बहुत तगड़ा पुट राइटर्स का जोन था उसके करीब थे। तो शायद गुंजाइश नहीं थी वहां से और दबाव की, लेकिन उस उन्हीं जोन से घूमे, उन्हीं जोन से चलना शुरू करा। और पहले हुआ क्या, कोई निफ्टी बैंक हरे में, मिड कैप्स या मार्केट ब्रेथ सुधरती चली गई, और उसके बाद इवेंचुअली जाते जाते निफ्टी 50 खुद भी हरे में, बढ़िया हरे में बंद होता हुआ नजर आया। एक समय 213 पॉइंट दबाव वाला निफ्टी फाइनली 96 पॉइंट इन ग्रीन बंद हुआ। इंट्राडे में 300 पॉइंट प्लस की एक जबरदस्त बढ़िया कमेंडेबल रिकवरी। हाँ, क्रेडिट दे सकते हैं इस बात को कि हम पहले ही काफी पिटे हुए थे, या इस बात को कि कल जब हम सेशन के सेकंड हाफ में आए थे तब यूएस फ्यूचर्स दमखम दिखाना ऑलरेडी शुरू कर चुके थे। तो परसों के पेन से उभरेगा us market जो क्लियर होने लगा था। शुरू से पहले फ्लैट थे यूएस के फ्यूचर्स, बाद में एक चौथाई से दो तिहाई फीसदी तक मजबूत थे जब हम अपने सेशन कल्मिनेट कर रहे थे, तो उसको भी क्रेडिट देना चाहिए। खैर, Nifty finally managed in green. मैं मार्केट्स पे लौट के आऊंगा, आज की चर्चा करूंगा। उससे पहले आज के सेशंस की अहमियत बता देता हूं, या फिर कहां कहां नजर है। भाई, बाजार बंद होने के बाद जो कुछ नंबर्स आए उस पर रिएक्शन है, वो तो जब स्टॉक्स न्यूज प्रेजेंट करूंगा या फिर हेडलाइन में प्रोड्यूसर आपने काफी सारे मेंशन कर दिए हैं। उसमें एक बड़ा महिंद्रा एंड महिंद्रा था, वो तो मार्केट के दौरान ही रिजल्ट्स ऑलरेडी आ चुके थे।
ध्यान रखिए कल के साथ ये जो रिजल्ट सीजन है क्यू थ्री दिसंबर क्वार्टर खत्म हो चुका है। अब जो एबरेशंस के तौर पे कुछ कुछ रिजल्ट्स आएंगे, कुछ रिसेंटली लिस्टेड कंपनीज होंगी जिनको डिले के साथ परमिशन होती है, जिन्होंने परमिट परमिशन मांगी होगी 45 डेज के पीरियड के बियॉन्ड स्ट्रेच करके नंबर्स लाने की, वो सब सिर्फ नंबर्स आ रहे होंगे। तो मोटा मोटी रिजल्ट सीजन अब खत्म है। अब क्यूज ढूंढने पड़ेंगे, टीम बनाने के लिए इनको थोड़ी सी मिडनाइट ऑयल बर्न करना पड़ेगा।
बहुत ज़्यादा।
हाँ, बहुत ज्यादा एक्चुअली। कुछ इंपॉर्टेंट ग्लोबल आंकड़ों में japan का और यूके का जीडीपी नंबर और यूएस के इनिशियल जॉबलेस क्लेम्स के नंबर्स, ये सब इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। इन्होंने कहा था जॉब मार्केट पर फोकस करना चाहिए, तो वो जॉब मार्केट की एक कड़ी आज शाम को वो नंबर आएंगे। इस बीच fed के क्रिस्टोफर वॉलर साहब की एक स्पीच लाइंड अप है। अब इस कंफ्यूजन के बीच में, उस इन्फ्लेशन प्रिंट के बीच में इन्हीं लोगों से सहारा है कुछ क्यूज सटल से हिंट्स अगर ड्रॉप कर दें तो देखते हैं कुछ निकल के आएगा नहीं आएगा। लेकिन इन सब के बीच में गिफ्ट निफ्टी कह रहा है भाई टचवुड थर्ड स्ट्रेट डे होगा जब हम शायद हरे के पैच पे ही हिट कर रहे होंगे। एक तिहाई फीसदी और उससे ज्यादा के हरे निशान के साथ शुरुआत होने के इंडिकेशंस, अस्सी पिचासी अंक मजबूत खुलेंगे। ऐसे में ग्लोबली सेटअप कैसा है, नीरज जी बगल में बैठे हैं, इनसे बातचीत होगी। उसके बाद वीरू बताएंगे आपको निफ्टी निफ्टी बैंक में कैसे स्ट्रेटेजाइज करना। और जो वीरू पढ़ रहे हैं आज उन्होंने खुद बोला है कि स्टॉक्स न्यूज सारे पूरी एग्जॉस्टिव लिस्ट, पहले वायदा के, फिर गुड बैड अगली, और इसके अलावा कोई खबरें तो सब बता देंगे आपको।
ये प्रॉमिस भी करेंगे, मैं करूँगा मैं करूँगा।
हाँ, तो इसलिए पढ़ाई कर रहे हैं, तो आपको कुछ ही देर में बहुत बड़ी ऐसी एक लिस्ट मिलने वाली है।
ओके।
लेकिन पहले गिफ्ट निफ्टी के संकेतों के साथ जरा एशिया, एशिया में अभी भी चाइना के मार्केट्स बंद हैं, बाकी सब खुल गए हैं। चाइना अभी भी चाइनीज न्यू ईयर सेलिब्रेट कर रहा है, तो शंघाई हो, शेंजन के उनकी बॉर्सेस हैं वो बंद है, बाकी सब एशिया खुल गया है। तो प्लीज दिखा दीजिए एशिया का मूड डायरेक्टर साहब। अच्छा, <clears throat> दिखा नहीं पा रहे हैं वो, टिकट नहीं मिला उनको सुबह, <laughs> तो दिक्कत आ रही है। लेकिन एशिया मोटा मोटी ठीक ठाक, क्यू हैंडओवर बढ़िया है। अच्छा यूएस दिखाएंगे क्या अपन? हाँ यूएस दिखाएंगे, यूएस दिखाएंगे। बड़ा सोचते हैं वो एच वन बी वीजा लेंगे। यूएस में कल स्टेबिलिटी, ये हाईलाइट ये है कि परसों बहुत तगड़े पिटे थे, पौने दो से सवा परसेंट से पौने दो परसेंट गिरावट आई थी इन्फ्लेशन प्रिंट के बाद। कल साइंस ऑफ स्टेबिलिटी थे। ये ठीक है, डाउ फ्लैट था क्यों दिख रहा है? डाउ फ्लैट था क्या?
हाँ, डाउ फ्लैट था, डाउ फ्लैट था, फ्लैट था थोड़ा सा, बिल्कुल बहुत मामूली सा।
आधा परसेंट ऊपर था कि फ्लैट था?
एस एन पी और nasdaq पे जोरदार तेजी थी।
मेरा रिफ्रेश नहीं हुआ था क्या? ठीक है, यूएस के मार्केट्स में रिकवरी, nasdaq ने जिसने ज्यादा पिटाई झेली थी वो एक शेड बेहतर कामकाज करता हुआ नजर आया। पर वो हाईलाइट ये जैसा हमें फ्यूचर्स ने दिया था वैसे ही वो सेशन इवेंचुअली पैन आउट होता हुआ नजर आया।
हाँ, आज सुबह के यूएस के फ्यूचर्स भी एकदम फ्लैट ट्रेड कर रहे हैं, तो हो गया वो पेन जो था, पेन खत्म शायद, और उसके बाद से यूएस थोड़ा सा अपनी ग्राउंड रिगेन करने की, एटलीस्ट स्टेबलाइज होने की कोशिश कर रहा है। ऐसे मैं कैसे रीड करूं, मूड माहौल है कैसा, पहले समझ लिया जाए। नीरज जी गुड मॉर्निंग, क्या चल रहा है?
गुड मॉर्निंग आशीष जी। सबसे पहले और सबसे विचित्र खबर आपके सामने पेश होगी, वो है japan की
हैं? जीडीपी आ गई,
रिसेशन में चला गया कंट्री। <laughs> ये बहुत चौंकाने वाला आंकड़ा है।
हाँ। और बीच में डर था कि उनका बैंक ऑफ japan टाइटन करने की तैयारी कर रहा है, हालात ऐसे हैं।
एक परसेंट, टू पॉइंट थ्री परसेंट तक के आंकड़े का अनुमान लगाया था इकोनॉमिस्ट ने, सब फेल हुए और नेगेटिव में चली गई है।
ओहो, माइनस पॉइंट फोर।
यानी जीडीपी की इस क्वार्टर में रिसेशन में गई। ये सरप्राइजिंग नंबर आया japan की तरफ से। तो जो, अ, लोगों को डर लग रहा था कि नए वहाँ के जो गवर्नर कहेंगे उनको, सेंट्रल बैंक वाले हैं, तो वो कुछ टिंकरिंग करेंगे, रेट जीरो वाली नेगेटिव वाली बदल देंगे, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है अब, क्योंकि जिस तरह के आंकड़ा ये निकल के आया है ये सरप्राइजिंगली है।
हम्म हम्म
तो ये एक अच्छी खबर है क्योंकि इसका इंतजार हम लोग करते हैं, सुबह सुबह एकदम आने वाली थी और आ गई है। तो ये एक, अ, ग्लोबल मार्केट के लिए पॉजिटिव रखिए, क्योंकि ये कैरी ट्रेड को जो डर बना हुआ था वो नहीं होगा। अब वापस चलते हैं अमेरिका की तरफ। अमेरिका में कल बहुत बढ़िया एक, जिसको कहते हैं कि आप अपनी लैंग्वेज में कहते हैं शॉर्ट कवरिंग, मैं कह रहा हूँ बाउंस बैक, और कोई और कह सकता है कि एक दिन ऐसा झटका लगा और फिर से पलटवार इन्होंने किया और एक बड़ी तेज़ी वहाँ पे बनाई इन्होंने। और छोटे मझोले शेयर जहाँ सबसे ज़्यादा परसों पिटाई हुई थी, चार परसेंट गिरे थे, उन्होंने कल तगड़ा रिबाउंड किया है और करीब डेढ़ दो परसेंट ऊपर आए हैं। हालांकि अभी भी वो अपनी उस बड़ी गिरावट जो चार परसेंट उससे थोड़ा सा नीचे ही पूरा रिकवर नहीं कर पाए, लेकिन काफ़ी रिकवर किया है। nasdaq ने बहुत अच्छा रिकवर किया है क्योंकि वही जो सात सितारे हैं सप्तऋषि मंडल वाले, उनमें से एनवीडिया नाम का जो शेयर है उसके रिजल्ट आने हैं और रिजल्ट्स पहले उसमें बहुत बड़ी तेज़ी बनी और उसने अल्फ़ाबेट को पीछे छोड़ दिया है, उससे ज़्यादा उसका मार्केट कैप हो गया कल की रैली के बाद। तो एस एंड पी में स्वाभाविक है कि वैसी रैली होनी थी और nasdaq में वैसी रैली होनी थी। डाउ का कंपोनेंट नहीं है ये सारे स्टॉक, ये वाले सारे स्टॉक, तो ये एकदम फ्लैट सा बंद हुआ। तो कल के मार्केट ने अपना वापसी की है। वापसी में एक और फैक्टर जोड़ लीजिए, कच्चा तेल कल गिर के बंद हुआ क्योंकि अमेरिका से जो इन्वेंट्री का डेटा आता है वो डेटा बढ़ के आया बारह मिलियन, तो उसकी वजह से ऐसा लगा कि नहीं नहीं बहुत दिक्कत नहीं है, क्रूड भरपूर मात्रा में है, अगर कुछ तनाव होता तो हुआ। हालांकि बहुत फ्रिक्वेंटली आते रहते हैं हफ्ते पंद्रह दिन में डेटा, लेकिन क्रूड नीचे आया, तिरासी से सीधे इक्यासी, इक्कीस सवा इक्यासी आ गया, तो ये भी एक पॉजिटिव मानिए। तो आज के संकेत पॉजिटिव। और कल हम लोग कह रहे थे ना कि जब वो चलते तो हम गिरते हैं, कल वो गिरे थे इसलिए हम चले हैं,
हम्म हम्म ऐसा मत बोले।
अब बस फैक्ट है, कल वो नरम थे हम गरम थे।
पर दो दिन अच्छा पुल बैक है हमारे बाजारों का।
और अपने मार्केट ने क्या पुल बैक दिया सेकंड हाफ़ में?
देखते हैं। नहीं, बहुत ही बड़े, बहुत ही बड़े।
आखिरी घंटे में तो बिल्कुल तोड़ फोड़ तेज़ी कर दी।
हाँ गजब पुल बैक था, मजा आ गया था स्क्रीन को देख के। अच्छा डॉक्टर साहब, वो यूएस के बाजार ठीक करिए यार। मैं वही, मैं पिछले पाँच मिनट से रिफ्रेश कर रहा हूँ, सब कुछ कर लिया है। डाउ आधा परसेंट बढ़ा है और nasdaq सवा परसेंट बढ़ा है डॉक्टर साहब, ना कि फ्लैट है।
एस एन पी दो ढाई परसेंट बढ़ा है।
हाँ वही मैं, मैं सुबह तो कुछ अलग देख के आया था, यहाँ पे कुछ और तस्वीर दिखा रहे थे आप। ये रिफ्रेश नहीं करते डॉक्टर साहब। है देखो अभी ठीक है मामला, अब ठीक है। आधे से सवा परसेंट की गेंस थे, बढ़िया हैंडओवर था, बढ़िया बाउंस बैक था परसों के पेन के बाद। ये आया अब ठीक ठाक डेटा। ओके चलिए एशिया भी दिखा दीजिए भाई एक बार, मूड मॉल हमारे पीयर्स का कैसा है। लेकिन एशिया में ध्यान रखिए बहुत सारे बाजारों ने बहुत सेशंस मिस आउट करें वो सेलिब्रेशंस के बीच में, तो अब जो है वो तस्वीर आपकी स्क्रीन पे। Japan के बाजार खुद नहीं गिर रहे हैं क्योंकि I am sure hopes जाग रहे होंगे फ्रेश लिक्विडिटी रिलेटेड और व्हाट व्हाट एवर, लेकिन ये कहानी है एशियाई पीयर्स की।
यस
अब चला जाए वीरू के पास और जाना जाए कैसे निफ्टी निफ्टी बैंक में आज के सेशन में स्ट्रेटेजाइज करना है। वीरू, दो दिन का बढ़िया सेशन, वो जो अटकने वाला जोन बन रहा था इक्कीस आठ सौ आठ सौ पचास, कल बढ़िया पुल बैक हमें वहीं पे ले गया है। अब वहीं खड़े हैं और थोड़ा बहुत और इंचअप होने की तैयारी। अगर ऐसी इंचअप हो रहे हैं तो हम अगला सरदर्द बाईस हजार के आसपास था। क्या करना चाहिए, आप कैसे स्ट्रेटेजाइज करोगे? निफ्टी निफ्टी बैंक पे हमारी रणनीति क्या होगी?
Okay Ashish good morning ji good morning. देखिए कल मेरी अप्रोच यही थी कि नो शॉर्टिंग थॉट्स, ये डिप आपको आई थिंक कोई शॉर्ट की गुंजाइश नहीं देगा। इक्कीस पाँच सौ अठारह इसके ऊपर की डिप को बाय करना है और एग्जैक्टली प्रिसाइसली प्रिसाइसली चौवालीस आठ सौ दस इसके ऊपर के डिप को बैंक निफ्टी में डिप को बाय करना है। बट मेरे जो कॉल राइटर्स के जोन थे आशीष कल के सेशन के लिए वो थे करीब करीब इक्कीस सात सौ पचास और पैंतालीस आठ सौ। तो मैंने अपनी क्लोजिंग समरी में यह भी कहा था कि मैं exactly at two one six nine zero seven ten पे प्रॉफिट बुक कर रहा हूं और चौवालीस आठ सौ पे जो ट्रेड पिक किया था बैंक निफ्टी पे, मैंने अपनी क्लोजिंग समरी में कहा था कि पैंतालीस आठ सौ पे मैं वो बुक कर रहा हूं, क्योंकि मैंने सुबह मॉर्निंग कमेंट्री में यही कहा था। उसके बाद का मूव मेरे लिए सरप्राइजिंग था और आई थिंक वो शॉर्ट कवरिंग अगर आप देखें काफी काफी सिवियर थी। हालांकि ट्रेड अच्छे मिले, लेकिन सारा एक्शन आशीष एसबीआई और रिलायंस का लूट के लिए गया। स्ट्रॉन्ग मूव यहाँ पे। आज के सेशन को कैसे अप्रोच करूं, देखिए स्टैट्स तो स्ट्रॉन्ग है और इस ये बात प्रूव हो गई है दोनों इंडस्ट्रीज पे कि निफ्टी बैंक के लिए 200 एमा प्लस 10 20 और आई थिंक 50 पॉइंट की ट्रेजेक्टरी है वो बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के तौर पे काम कर रही है। एंड स्पेशली फॉर निफ्टी इक्कीस छः सौ पचास, इक्कीस छः सौ एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन के तौर पे काम कर रही है। एफ आई एस के स्टैट्स को देखते हैं। देखिए एफ आई एस के स्टैट्स में कल आपको फिर काफी कमजोरी नजर आएगी और करीब 4000 करोड़ रुपए की सेलिंग, डी आई एस की करीब करीब उनतीस सौ करोड़ रुपए की बाइंग, उन्होंने वो लोअर लेवल से थ्रस्ट जनरेट किया आशीष। एफ आई एस ने इंडेक्स बेचा और ऑप्शंस के आंकड़े हम रीड नहीं कर पाएंगे और करीब छह सौ चौवालीस करोड़ रुपए का स्टॉक फ्यूचर बेचा, यहाँ पे करीब तेरह हजार कॉन्ट्रैक्ट शॉर्ट किए। एफ आई एस के नेट कॉन्ट्रैक्ट्स को अगर आप देखें तो वो ये, ये उसी रेंज में खड़े हैं, इसमें कोई, कोई सब्सटेंशियल चेंज नहीं है, करीब करीब बयासी हजार नेट शॉर्ट खड़े हैं।
तो ये बयासी हजार नेट शॉर्ट एक पर्टिकुलर थ्रेशोल्ड पॉइंट के बाद ये एफ I के लिए थोड़ा सा अनकंफर्टेबल हो जाएंगे आशीष। तो ये इसकी कवरिंग भी हमारे लिए एक बहुत महत्वपूर्ण चीज़ होगी। मैं आज के सेशन को कैसे अप्रोच करूंगा, क्योंकि अगर मैंने को फ्रेश ट्रेड लेना है और अगर आपने कल के ट्रेड्स को कैरी किया है तो क्या करना है। आशीष, कल की क्लोजिंग के बाद रिलायंस के, एसबीआई के और बाकी स्टॉक फ्यूचर्स की कमांडिंग पोजीशन के बाद निफ्टी में अभी भी जो बड़ा कॉल राइटर बैठा है वो बाईस हजार की स्ट्राइक पे है, बाईस और बाईस एक सौ पे उसने ग्रिप ले रखी है। और नीचे कल स्ट्रॉन्ग पुट राइटिंग इक्कीस आठ सौ पे हुई है, इक्कीस सात सौ पे हुई है और साथ ही साथ इक्कीस छह सौ की स्ट्राइक पे हुई है। ये देखिए, ये डार्क ब्लू कैंडल आशीष और लाइट ब्लू कैंडल्स हैं पुट राइटर्स। और एक और चीज, कल क्लोजिंग में जहां मैंने प्रॉफिट्स बुक करने की बात की थी इक्कीस सात सौ पचास छह सौ नब्बे का जोन, वो है टेन डेमा ट्वेंटी डेमा। तो हमारे पास कॉल राइटर्स है बाईस हजार पे, पुट राइटर है इक्कीस आठ सौ पे और टेन ट्वेंटी डेमा की ट्रेजेक्टरी है इक्कीस सात सौ पचास। बेस लेके आइए, याद रखिएगा बेस मैंने थोड़ा नीचे रखा है, बट स्टिल क्योंकि इस बाजार में चौंकाने की टेंडेंसी है, अभी भी है और आज भी है। मैंने बेस थोड़ा सा नीचे रखा है, इट्स स्टिल दैट टेन और ट्वेंटी डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, वो आता है करीब करीब इक्कीस सात सौ पचास की ट्रेजेक्टरी में, छह सौ नब्बे की ट्रेजेक्टरी में। इसको आप बाय करिए। प्लस मैं फिर कह रहा हूं क्योंकि डेटा थोड़ा सा कल इंप्रूव हुआ है, तो एज पर डेटा इक्कीस आठ सौ एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, तो हमें थोड़ा कैलकुलेटिव रहना है। Either a dip towards base one, that's ten day exponential moving average, twenty day exponential moving average, या फिर अगर एट टेन एट फोर्टी तक का भी डिप मिले तो भी उसको बाय कर सकते हैं। ये रही डिप की आशीष बात। On the higher side threshold point क्या होगा, दैट्स इक्कीस नौ सौ अट्ठासी, इक्कीस नौ सौ अट्ठारह। इसके ऊपर अगर सस्टेन कर रहा है तो हम अपने आप को प्रिपेयर कर रहे हैं नाइन फिफ्टी वन, नाइन एटी एट और बाईस हजार बीस के लिए। बाईस हजार बीस एक बार टिक गया, सस्टेन हो गया, तो शॉर्ट कवरिंग आपको कुछ भी दिखा सकती है। ऐसे अप्रोच करिए निफ्टी को। लेकिन निफ्टी को गाइड करने के लिए स्ट्रॉन्ग सिग्नल्स जनरेट करेगा निफ्टी आईटी भी। कल जाते जाते कुछ लोअर लेवल से अच्छे पुल बैक जनरेट हुए हैं और साथ ही साथ निफ्टी बैंक। निफ्टी बैंक का आशीष कल इसने अच्छा मूव दिया, छियालीस हजार पे बड़ा कॉल राइटर बैठा है, प्लस छियालीस हजार और छियालीस एक सौ इक्यावन के बीच में हमारे दो क्रिटिकल एवरेजेस भी आते हैं, दैट्स 20 and 50 day exponential moving average. Call writers 46,000 पे हैं, वहां पे पुट राइटर भी है और 46,500 पे। पुट राइटर पैंतालीस आठ सौ पे है, पैंतालीस पांच सौ पे है। मेरी अप्रोच क्या रहेगी, बेस वन लेके आइए निफ्टी बैंक में। स्टिल कहूंगा सरप्राइजिंग, सरप्राइज करने वाली फैक्टरीज बाजार में हैं, तो dip towards base one. Base one क्या है, दैट्स 10 एंड 100 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज। इसके डिप को बाय जरूर करिएगा अगर मिलता है तो।
एल्स अगर हमारी एक स्ट्रॉन्ग ओपनिंग होती है, S B I, H D F C bank, I C I C I bank, Axis bank फिर कमांडिंग पोजीशन में आते हैं। एच डी एफ सी बैंक अगर पुल बैक जनरेट करता है और हायर साइड पे आशीष जो कॉल राइटर्स और एवरेजेस का जोन है दैट्स 46,050 और 46,200। रेजिस्टेंस लेकर आइए प्लीज स्क्रीन पे। अगर ये पार होता है तो निफ्टी बैंक अपने आप को प्रिपेयर करेगा एक लेवल के लिए, दैट्स 46,663। 4663 पर एक गैप परसिस्ट करता है, उससे पहले ये लेवल मिल सकता है। तो एज ऑफ नाउ मैं 4663 को टारगेट करूंगा अबव 46,155, 200। आशीष।
ब्यूटीफुल, रखिए भाई, ये है लेवल्स आज के जो वॉच आउट करने की जरूरत। अब आइए आज के तमाम इंपॉर्टेंट स्टॉक्स इन न्यूज। भाई पहले तो जो आजकल सबसे ज्यादा चर्चा में है पेटीएम, 197 कम्युनिकेशंस, वो ईडी जांच वो सब अपडेट्स आ रहे थे, हो रही है कि नहीं हो रही कंफ्यूजन था। अब तो पेटीएम ने क्लैरिफाई कर दिया है, हमें नोटिस मिल रहे हैं, जांच चल रही है और कई सारी एजेंसीज दरअसल जांच कर रही हैं। तो रखेंगे फिर पेटीएम को रेडार पे। बहुत पेन में आ गया ये स्टॉक, अब तो साढ़े तीन सौ रिकॉर्ड लोज हैं इसकी, छोटी सी ट्रेडिंग हिस्ट्री है उसमें भी ये है हाल इस समय। तो पहला स्टॉक ये है। उसके बाद कुछ और इंपॉर्टेंट नंबर्स अपफ्रंट मेंशन कर देता हूं, उसके बाद साढ़े आठ बजे तो डिटेल में कर लेंगे। सुबह सुबह क्या जानना चाहिए, सन टीवी रखिएगा स्क्रीन पे, वायदा का नंबर ठीक है, बहुत फ्लैटिश से सबड्यूड से लगते हैं और उस पर से मार्जिन इसमें 210 बेसिस पॉइंट्स के आसपास गिरा है, ये ध्यान रखिएगा। मुथूट फाइनेंस अच्छे नंबर्स, अहेड ऑफ एस्टिमेट्स कहने चाहिए, नंबर्स स्क्रीन पर आएंगे उसको पढ़ने की जरूरत नहीं मुझे। और अच्छे इसीलिए लग रहे हैं कि शायद सोने की जो कीमतें बढ़ी हैं, गोल्ड प्राइसेस जो बढ़े हैं, उसका रब ऑफ मिला है हर तरफ, तो एक्सपेक्टेशन से अहेड परफॉर्मेंस, थोड़ा सा पिटा हुआ स्टॉक। ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल्स को स्क्रीन पे खींच के लेकर आइएगा। ग्लेनमार्क के नंबर्स खासे कमजोर, इनफैक्ट इबीटा और पैट लेवल पे लॉसेस हैं, आय में 19% का दबाव है, खराब नंबर्स के चलते इसको रेडार पे रखना है। एनएमडीसी एक और सरकारी, एक और मेटल स्पेस की कंपनी और एक और अच्छा परफॉर्मेंस आपको आपकी स्क्रीन पे नजर आएगा। एनएमडीसी के नंबर्स कमेंडेबल, 45% आय, 60-65% मुनाफा और मार्जिन्स में 600-700 बेसिस पॉइंट्स का इंप्रूवमेंट। एक Aditya Birla fashion and retail को भी किया, हाँ, एनएमडीसी के खैर डिविडेंड भी इंपॉर्टेंट होता है, पौने छह रुपए हेडलाइन में मेंशन्ड है। Aditya Birla fashion and retail भी एक बार दिखाइएगा, इसके भी, और ये कंज्यूमर फेसिंग कंपनी सब पेन में थी, उस लिहाज से तो उस पर्सपेक्टिव में नंबर्स अच्छे हैं। आय 16, एबीटा 27% बढ़ा है, इसका मतलब मार्जिन एक्सपैंड हुए हैं, करीब 120 बेसिस पॉइंट्स मार्जिन में इंप्रूवमेंट है। तो मैंने खासतौर पर वो नंबर्स हाईलाइट करें जो वायदा बाजार के हैं, और डिटेल लिस्ट लेकर आगे आऊंगा, लेकिन अपफ्रंट तैयारी हो गई हमारी और एक और तैयारी भी करनी बची रह गई है।
भाई एक सैटरडे को सेशन होना था एक्सचेंजेस का, डिजास्टर रिकवरी साइट का टेस्ट करना था, लाइव सेशन था, प्राण प्रतिष्ठान से पहले वाला सैटरडे। अपन आए थे, अपन रात तक तैयारी उसी की कर रहे हुए थे, छोटा सेशन और हो गया था फुल डे का सेशन क्योंकि सरप्राइज छुट्टी मिल गई थी अपने को। वो सेशन लेकिन पेंडिंग था, बट डिजास्टर रिकवरी साइट का ये टेस्टिंग तो बची थी। अपडेट दे दिया टेस्टिंग का उन्होंने।
दो मार्च।
दो हफ्ते बाद शनिवार को। अच्छा, यहाँ वहां पे डिजास्टर रिकवरी साइट की टेस्टिंग हो रही है। हम लोग सोच रहे हैं क्यों ना हम भी पूरा का पूरा दारोमदार नोएडा पे नहीं, ये टेस्ट करने के लिए नोएडा ऑफिस पूरा बोझ ले पाएगा नहीं ले पाएगा, तो उनकी टेस्टिंग के साथ साथ अपना भी टेस्ट हो जाएगा,
कि नोएडा ऑफिस कैसे काम करता है, बहुत अच्छा आइडिया है। गुड,
है ना वीरू? कैसा लगा आइडिया आपको?
मैं तो दो मार्च को कहीं जा रहा हूँ, मुझे पता ही नहीं था, मेरी टिकट बुक है,
अच्छा ठीक, छुट्टी पे है वीरू। अच्छा, लेकिन अपने को मजा आया। पिछली बार एकदम अच्छा तै-, अच्छा पार्शली तैयार थे, एकदम से अगर रातों रात कल अगले दिन का फुल फ्लेज सेशन आ जाता तो मुश्किल हो जाता।
मैं वही सोच रहा था।
हालांकि रात में मुझे याद है उस दिन कैसे फायर फाइट करना पड़ा था चैनल पे सबको। लेकिन बाई दो मार्च को ये स्पेशल ट्रेडिंग सेशन फिर से वही सुबह सवा नौ से दस बजे पहला सेशन, साढ़े ग्यारह से साढ़े बारह बजे दूसरा सेशन, डिजास्टर रिकवरी साइट की टेस्टिंग, ये होगा लाइव, यानी कि भाव का मायने होगा। चलिए इस नोट पर एक काम करा जाए, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है काम करने में। मार्च में काम करने में प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि मार्च में ऑलरेडी छुट्टियां स्केड्यूल लग गई सारी, तो चल जाएगा, इतना कंपनसेट कर सकते हैं अपन लोग मजे से।
यस।
ब्रेक का समय है, ब्रेक के उस पार जब लौटेंगे तो आज का इवेंट्स कैलेंडर और कमोडिटी स्ट्रैटेजीज लेकर लौटते हैं।
एक आवाज जो कभी दब।